कोविट का हो बरी जिसके ऑक्सीजन 94 से नीचे जा रही है उसमें हर मरीज में आप इस प्रौन पोजीशन को कर सकते हैं इससे 5 से 10 प्रतिशत का औक्सीजन बढ़ती है मुख के विशह है कि आप मरीज जो ओलता लेटा है पेट के बर लेटा है उसको कमफर्ट होना चाहिए कमफर्ट बैसे मिलता है जैसे बहुत हरेली तक्या बहुत बढ़े हाड ब्रैंडेट तक्या ऐसा ऐसा कुछ जबरत नहीं है जो घर में उरोजाना आप इस्तमाल करते हैं एक आपने तक्या लगाया वो लगाया चेहरे और ये कंधे के नीचे एक तक्या लगाया आपने कमर के नीचे और एक तक्या लगाया आपने ये पैर के नीचे और ठास बात क्या है कि अब आप देखिए ये जो हाथ आप डालना है ये सीना नीचे कुला है ये सीना पीछे कुला है तो सीना इधर भी खुला है अब अब देखें यो यो पूरा उसको खूलने के लिए स्वतंत्र है तो भेप्री का हो हिसा जो सामामे रूप से oxygen के आदान परदान में भाग नहीं ले रहा है वो भी भाग लेने लगता है और हमारी 5 से 10 परचियत oxygen बढ़ जाती है हमारी चिंता दूर हो जाती है तो आप अगर माल लीजियो पेट के बन लेटने में अगर पेशेंट को थोड़ा सा दिक्त होने लगती है तो दाएं और बाएं करवट पी ले सकते हैं इससे भी oxygen पाती है सिर्फ जब आप सीधे लेटने हैं तो oxygen का प्रवात तोड़ा काम हो जाता है तो इस position से मैं फिर बताता हूँ तक्या महतुकूल नहीं है आराम की position बहुत important है आराम की बतात दोड़ा ट्रवात बताता है तो आराम की सा दो को जो इसस पोलता है उसकत है